Hello friends, Kaveer's Kitchen में आज हम बनाने जा रहे हैं बैंगन का भरता एकदम ढाबे वाले स्टाइल में। और लेकिन हम गैस में बनाएँगे बिना कंडों के, लेकिन टेस्ट वैसा ही लाजवाब होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए लिया है एक बैगन और एक बड़ा आलू, एक बड़ा प्याज और दो टमाटर। जो बैगन होता है भरते का, वो अलग ही होता है। बैगन के भरते के नाम से ही आएगा। उसमें सीड बहुत कम होते हैं, वही लीजिएगा। उसे धोकर आप पोंछ लीजिए और ये लहसुन को आप छील कर और पाँच छः लहसुन जो है इस तरीके से आप बैगन में डाल दीजिए और ग्रीस कर लीजिए दोनों को, टमाटर और बैगन को ऑयल से। फिर आप गैस के ऊपर रखें जाली और इन्हें हमें ग्रिल करना है हाई फ्लेम पे, तो बीच बीच में आप इसे पलटते जाएँ। अगर आप कंडे में पका रहे हैं टमाटर और बैगन तो साथ में आप आलू भी पका लीजिए, तो उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। लेकिन हम यहाँ पे उबले हुए आलू डालेंगे, तो इसको बढ़िया से पका लीजिए। एकदम अच्छा सा रोस्ट करना है, एकदम काला हो जाए ऊपर से, तो वैसा हम रोस्ट करेंगे। इसके बाद गैस बंद कर दें, थोड़ा सा ठंडा होने दें ताकि आप इसे हाथ से छील पाएँ। और ये आराम से हाथ से ही सारे छिलके जो है वो निकल जाएँगे इस तरीके से। तो सारे निकाल लीजिए और जो लास्ट की डंडी है उसे हम काट देंगे, उसे काट कर अलग कर दीजिए। और इसे धोइएगा नहीं, छीलने के बाद धोना नहीं है हमको, ऐसे ही रखना है, नहीं तो इसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। टमाटर को भी छील लेंगे और फिर इन्हें मैश कर लेंगे। तो इसमें टमाटर है, बैगन है और जो लहसुन हमने बैगन के अंदर डाले थे वो सब हम इसे मैश कर रहे हैं। हाथ से भी कर सकते हैं, लेकिन मिक्सी से मत पीसिएगा। और फिर अब इसे फ्राई करते हैं। इसके लिए तेल गर्म करेंगे एक चम्मच, गर्म होने पे उसमें डालेंगे हींग, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें नहीं तो नहीं। जीरा डालिए आधा चम्मच, अच्छा सा स्प्लिट हो जाए उसके बाद डालें बारीक कटे हुए टमाटर, इसे भी हल्का फ्राई होने दें। फिर डालें हरी मिर्च और फिर डालेंगे ग्रेटेड जिंजर। अदरक को कद्दूकस करके डालना है, क्योंकि हमने गार्लिक का यूज़ कर लिया है तो हम इसमें सिर्फ अभी अदरक डाल रहे हैं। अच्छे से ब्राउन होने तक प्याज को पकाएं। इसके बाद उबला हुआ आलू है जिसे हम हाथों से फोड़ कर डालेंगे, तो हाथों से ही तोड़ कर डालिए, काट कर मत डालिए चाकू से, वैसा डालेंगे और बढ़िया सा फ्राई हो जाए ये, अच्छा सा आलू पक जाए। उसके बाद इसमें डालेंगे चुटकी भर हल्दी और फिर डालेंगे स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धना पाउडर। मसाले बहुत ही कम डालते हैं और मसाले ना भी डालें तो भी टेस्ट अच्छा आएगा, लेकिन डालेंगे तो थोड़ा सा स्पाइसी हो जाएगा, तो आप अपने हिसाब से तो मसाले डालना है तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। फिर नमक डालिए स्वाद अनुसार और मैश्ड किया हुआ टमाटर और बैंगन अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब आप ये मिक्स कर रहे हो या पका रहे हो तो दूसरे साइड पे बर्नर पे आप कोयला को गर्म करने रख दीजिए। इसमें मैंने गरम मसाला और डाल दिया है और दूसरे साइड पे बर्नर पे कोयला गर्म हो रहा है हाई फ्लेम पे। अब ये पक चुका है, हम इसे बंद कर देंगे गैस को और यहाँ पे कोयला भी हल्का सा रेड हो गया है, उसे बीच में जगह बना के रखेंगे। एक चम्मच घी डालेंगे, स्मोक आने लगे तो तुरंत हम ढक्कन लगा देंगे। एक मिनट तक, एक मिनट बाद ढक्कन हटाएँगे और जो कोयला है उसे हटाकर अलग कर देंगे। जो घी है उसमें बढ़िया सा smoky फ्लेवर आ जाता है। इसके बाद धनिया और प्याज, कटी हुई प्याज से गार्निश कीजिए, मिक्स कीजिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। ज़रूर बना के देखिए। आप इसे गक्कड़ के साथ खा सकते हैं, गरम-गरम रोटी के साथ खा सकते हैं। ज़रूर बनाइए। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर भी करें। Thank you.